Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. Start कर रहे हैं नई यूनिट NUMERICAL ANALYSIS। तो मित्रों, NUMERICAL ANALYSIS में जो हमें सबसे पहले जो टॉपिक हमें इंपॉर्टेंटली पढ़ने हैं वो टॉपिक के नाम मैं आपको बता दूं कि वो जो टॉपिक्स हमारे पास मेनली जो हमें फोकस करना है उसका नाम है numerical integration and numerical differentiation। मतलब ये मान के चलिए कि इस चैप्टर में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक ये दोनों ही हैं, एक NUMERICAL INTEGRATION और NUMERICAL INTEGRATION डिफरेंशिएशन। मगर चैप्टर को आगे बढ़ाने के लिए हमें कुछ बेसिक्स पढ़ने पड़ेंगे। तो बेसिक टॉपिक में जो हमको जानना पड़ेगा, न्यूटन फॉरवर्ड ऑपरेटर के बारे में जानना पड़ेगा, न्यूटन बैकवर्ड ऑपरेटर के बारे में जानना पड़ेगा और, और शिफ्ट ऑपरेटर, तीन ऑपरेटर के बारे में हमें जानना पड़ेगा। ओके, तो मतलब क्या बताया मैंने, देखिए ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये जो है आपके ये जो बेसिक टॉपिक है। ओके, तो आज के टॉपिक की शुरुआत करते हैं और इसके अलावा भी एक टॉपिक है जिसको हम बोलते हैं INTERPOLATION। ओके, ये भी एक टॉपिक है। तो सबसे पहले हमें INTERPOLATION शुरुआत करना पड़ेगा क्योंकि जो बेसिक एक तरीके की जानकारी जो हमें बेसिक अप्रोच पता चलेगी वो INTERPOLATION से पता चलेगी इस चैप्टर की। तो स्टार्ट करते हैं INTERPOLATION और जानेंगे कि INTERPOLATION की डेफिनेशन क्या होती है। ओके, तो लिखिए डेफिनेशन INTERPOLATION की, the technique, the technique और मेथड, द टेक्निक और method of obtaining, of obtaining unknown, unknown values from given set, set of observations, observations is known as, as interpolation. Okay, तो ये जो मेथड होता है इसको हम INTERPOLATION बोलते हैं, जिसकी यूज़ करके जो है, आप जो है अननोन वैल्यूज़ आप फाइंड कर सकते हो। चलिए एक एग्जांपल देखो कि जैसे मान लीजिए आपके पास कुछ मैं ईयर्स दे देता हूँ और उन ईयर्स में आपकी मैं सैलरी बता देता हूँ, ओके, कि आपकी इनकम कितनी है। मान लीजिए एक्स में आपके सामने कुछ ईयर्स दे देता हूँ और यहाँ पर मैं आपको दे देता हूँ इनकम। तो मान लीजिए या मैं ईयर्स आपके पास देता हूँ, 1980 में आपकी इनकम दी थी कितनी मैंने, 20,000। ओके, देन 1985 में आपको कितनी इनकम दे दी मैंने, 25,000। ओके, देन मैंने आपको 1986 सेवन में इनकम आपको कितनी दी, आपको मैंने दे दी 1987 में इनकम मैंने आपको दे दी सेवेंटी फाइव थाउज़ेंड ओके और अब ये देखिए यहाँ के आपके पास में जो डेटा है वो एक तरीके से एक रैंडमली बिहेव कर रहा है। और मैं आपसे पूछूँ आपकी, मुझे आप एक रैंडम ईयर की इनकम बताइए। फॉर एग्जांपल आपको इनकम बताना है 1996 की आपको इनकम बताना है, तो आप किस मेथड से बताओगे? ओके, तो इस रिजल्ट तक पहुँचने के लिए आप एक प्रोसेस करोगे, उस प्रोसेस को हम क्या नाम देते हैं, INTERPOLATION बोलते हैं। एक बात मैं यहाँ पर आपको बता देना चाहूँगा बच्चों की, जैसे आपके सामने यहाँ पे मैंने जो डेटा दिया है 1987 और मैंने आपसे मांगा है 1996, तो आपके पास में जो 1996 होगा वो इसी टेबल के बीच का डेटा होगा। मतलब ऐसा नहीं कि ये 1987 पर ये टेबल ख़त्म हो रही होगी, मतलब आपको मैंने 1987 के बाद मैंने 1990 पर भी कुछ डेटा दे रखा होगा, मैंने आपको 1995 पे भी कुछ डेटा दे रखा होगा, मैंने आपको 2000 पे भी कुछ डेटा दे रखा होगा। ओके, तो इसके बीच में ये जो है 1996 जो है इसके बीच में कहीं पर आएगा। ओके, तो मैं इन डेटा के इन पर आपकी वैल्यू आपकी निकाल सकता हूँ। ओके, इसके अलावा देखिए यदि मैं कोई यहाँ पर वैल्यू कोई ईयर बोल दूँ, मैं बोलूँ 1981 में आपकी इन पर इनकम क्या थी, तो आप INTERPOLATION यूज़ करके जो है 1981 पर भी आप इनकम निकाल सकते हैं। तो इसको भी हम सीखेंगे कि किस तरीके से हम INTERPOLATION को आगे बढ़ाते हैं। तो I hope आपने INTERPOLATION के कंसेप्ट को समझ लिया होगा। INTERPOLATION में एक बार फिर से आपको बता देता हूँ, the technique और method और obtaining the unknown values from a given set of observation is known as INTERPOLATION, जिसमें आप जो है वैल्यूज़ निकालते हो किसी मिसिंग ऑब्जर्वेशन की। ओके, जैसे मैंने आपको बता दिया था कि ये इनकम दिए गए थे वेरियस ईयर्स में, और इसी टेबल के बीच की वैल्यू, मतलब 1980 से लेकर के ये टेबल कहाँ पर फिनिश हो रही है 2000 में। ओके, तो इसी के ड्यूरिंग में कोई ईयर आपको जैसे 1981 पे आपको निकाली है, तो टेबल यहाँ पे कितने पे 1980 से शुरू हुई थी, तो आप या तो 1981 पर निकालना चाहते हो। ओके, अदरवाइज आप यहाँ पर मान लीजिए 1999 पर वैल्यू निकालना चाहते हैं, तो जिस टेक्निक को हम लोग यूज़ करते हैं इसको हम बोलते हैं INTERPOLATION। अब देखिए जो INTERPOLATION होता है वो कितने टाइप का हुआ करता है, इस चीज़ को जानिए कि INTERPOLATION के टाइप कितने हुए करते हैं। ओके, यस, तो INTERPOLATION के बेसिकली यहाँ पे हमको टू टाइप ऑफ कंसेप्ट पढ़ने हैं। ये देखिए इस INTERPOLATION के हमको टू टाइप्स ऑफ कंसेप्ट पढ़ने हैं। अ, सबसे पहले हम जो INTERPOLATION, अ, कंसेप्ट पढ़ने वाले हैं वो इक्वल इंटरवल के लिए पढ़ने वाले हैं। ओके, इक्वल इंटरवल के लिए तो हमारे पास दो टाइप का INTERPOLATION हुआ करता है, एक है न्यूटन फॉरवर्ड INTERPOLATION और एक लिखा है न्यूटन backward INTERPOLATION। यहाँ मैंने कलर्ड पेन से समझाने का प्रयास किया है कि न्यूटन फॉरवर्ड INTERPOLATION और न्यूटन backward INTERPOLATION का मतलब क्या होता है। देखिए सबसे पहले आप समझिए कि न्यूटन फॉरवर्ड INTERPOLATION क्या होता है।
Okay, Newton forward interpolation क्या होता है? अगर आप आगे की वैल्यूज को देख करके, अगर आप आगे का समय देख करके पिछली वैल्यूज पर इंटरपोलेट करते हो, पिछले ऑब्जर्वेशन को, कोई पुराने ऑब्जर्वेशन को निकालते हो, ओके, तो आप क्या क्या कहते हैं उसको? आप उसको कहते हैं कि न्यूटन फॉरवर्ड इंटरपोलेशन, ठीक है ना। मतलब ऑब्जर्व आप कहाँ का करते हो, आगे का ट्रेंड करते हो। जैसे ये देखिए यहाँ पर जो है, अगर मान लो आपको 90 पीछे की वैल्यू पर आप एस्टिमेट करोगे, पीछे की वैल्यू पर एस्टिमेट करोगे, तो जैसे ये आपका बेस बनेगा इस समय, जो आपकी प्रीवियस वैल्यू क्या होगी, ये बन जाएगा आपका बेस। ओके, ये बेस बन गया। और आप किसको ऑब्जर्व करोगे, फॉरवर्ड ट्रेंड को ऑब्जर्व करोगे, फॉरवर्ड ट्रेंड को ऑब्जर्व करोगे, और इस ट्रेंड को ऑब्जर्व करके कोई आप मिसिंग डेटा पर वैल्यू निकालोगे। जैसे मान लो आपको वैल्यू निकालनी है 1971 पे, ये देखिए मैंने 1971 दे रखा है, आपको 1971 पे यदि वैल्यू निकालनी है, ओके, तो आप जो है आप 1971 पर वैल्यू निकालने के लिए इसके फॉरवर्ड वैल्यूज़ को देखोगे, आगे की वैल्यूज़ को देखोगे। मतलब फॉरवर्ड इंटरपोलेशन मतलब किस, फॉरवर्ड मतलब जिसे देखना है, जिसे देखना है, ओके, जिसे देखना है या जिस ट्रेंड को देखना है, that is called forward interpolation. Okay, अब बात करते हैं न्यूटन बैकवर्ड इंटरपोलेशन की। यार बैकवर्ड इंटरपोलेशन का मतलब क्या है? बैकवर्ड इंटरपोलेशन का मतलब है कि आपको पुरानी चीज़ें देखनी है, आपको पुरानी चीज़ें देखनी है। जैसे पिछले बार आपने फॉरवर्ड इंटरपोलेशन में वैल्यू किस पे निकाली थी, आपको मानो अननोन ईयर था कितना, 1971 था। ओके, आपका जो अननोन ईयर था कितना था, 1971। तो 1970 पर वैल्यू देखने के लिए आपने 1971 पर वैल्यू देखने के लिए, निकालने के लिए आपने किन वैल्यूज़ को देखा था, उसके आगे की वैल्यूज़ को देखा था, इसलिए इसको बोलते हैं न्यूटन फॉरवर्ड इंटरपोलेशन। बट आपके पास मान लो आपको निकालनी है वैल्यू कितनी, 2008 पर। ये देखो आपको जो वैल्यू निकालनी है वो किस पर निकालनी है, 2008 पर, ये देखा हुआ। ओके, 2008 पर। तो 2008 देखो कहाँ इसकी लोअर लिमिट के पास में है, 2011 के पास में है। जो इसकी लोएस्ट वैल्यू आ रही है 2011 इसके पास में है। तो अब आप क्या करोगे, अब आप बैकवर्ड मतलब कौन सी वैल्यू को देखोगे, आप बैकवर्ड वैल्यू को देखोगे, मतलब ऊपर की वैल्यू को देखोगे। यस, तो ये ट्रेंड आप देखोगे कि ये ट्रेंड कैसे वेरी हो रहा है। तो इस इंटरपोलेशन को आप क्या बोलोगे, इस इंटरपोलेशन को आप बोलोगे न्यूटन्स बैकवर्ड इंटरपोलेशन। ओके, इस इंटरपोलेशन को आप बोलोगे न्यूटन्स बैकवर्ड इंटरपोलेशन। तो ये न्यूटन बैकवर्ड इंटरपोलेशन चलेगा, जिसमें आप दो, अब यहाँ पे आप बेस किसको करोगे, ये न्यूटन बैकवर्ड का बेस बन जाएगा। ओके, ये क्या बन जाएगा, बेस बन जाएगा, और आप पीछे की तरफ ट्रेंड इसके देखोगे तो मतलब जो फॉरवर्ड और बैकवर्ड बताता है, ये फॉरवर्ड, फॉरवर्ड का मतलब क्या होता है, आगे के ट्रेंड देखो, आगे के ट्रेंड्स, तो आगे के ट्रेंड्स आप कब देखोगे? आगे के ट्रेंड्स आप तब देखोगे जब आपको क्या निकालना होगा, जब आपको पीछे की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। ओके, जब आपको पीछे मतलब ऊपर की वैल्यू निकालनी पड़ेगी के लिए, पीछे की वैल्यू के लिए आप कौन सी ट्रेंड देखोगे? फॉरवर्ड ट्रेंड देखोगे। और बैकवर्ड ट्रेंड कब देखोगे? बैकवर्ड ट्रेंड, बैकवर्ड interpolation कब लगाओगे? जब आपको आगे की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। ओके, तो उस समय आप क्या करोगे? Newton forward, Newton backward explo, आप न्यूटन बैकवर्ड ओके interpolation का formula लगाओगे आप, ठीक है ना। तो बैकवर्ड कब लगाओगे? जब आपको आगे की वैल्यू मतलब नीचे वाली वैल्यू जो सबसे लास्ट वाला डेटा रहेगा, ओके, उस पर निकालना हो। तो ऐसे इसकी शॉर्टकट टाइप बना सकते हो। Okay, Newton backward, Newton backward interpolation किसके लिए? लास्ट वैल्यू के लिए, फाइनल। और Newton forward interpolation starting values के लिए। ओके, अब बात करते हैं, ये तो हो गई बैकवर्ड और फॉरवर्ड। अब बात करते हैं कि ये जो बीच के वैल्यूज़ हैं, ओके, इन पे कैसे काम करेंगे, तो देखते हैं इन पर कैसे काम करेंगे। तो देखिए अभी तक आपने जो interpolation के फॉर्मूले देखे वो आपने देखे Newton forward interpolation and Newton backward interpolation. अब देखिए न्यूटन फॉरवर्ड interpolation मैंने आपको क्या बताया था कि न्यूटन फॉरवर्ड interpolation आपके पास तब लगेगा जब आप जो है शुरुआती वैल्यू, जैसे यहाँ पे 2001 है, 2001 के आगे की वैल्यूज़ पर इंटरपोलेट करेंगे, उसकी वैल्यू पता करेंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ आप अगर 2002 पर करते हैं, ओके, 2003 पर, टू, टू, टू के बाद 3 तो हालांकि दिया ही हुआ है, तो यहाँ पे मेरे पास 2002 ही बता, बचा। अगर यदि ये 4 होता, ओके, 4 होता या 4 होता तो एक आपके पास बीच में ईयर कौन सा आ जाता, 2003 भी आपके पास आ जाता। तो न्यूटन फॉरवर्ड इंटीग्रेशन आप कब करते हैं? आगे के ट्रेंड्स को देख करके, जब आपको शुरुआती वैल्यू की अगली वैल्यू आपको निकालना हो, उस पर आपको रिजल्ट्स निकालने हो, तो आप न्यूटन फॉरवर्ड interpolation करते हैं। इसी तरीके से न्यूटन बैकवर्ड interpolation कब करते हैं? न्यूटन बैकवर्ड interpolation में आपका बेस क्या बनेगा? 2009 आपका बेस बन जाएगा। ओके, फॉरवर्ड interpolation में बेस कौन बनेगा? 2001 आपका बेस बन जाएगा। ओके, और इन, बैकवर्ड interpolation में आप पीछे के डेटा के ट्रेंड्स देखते हैं, जबकि फॉरवर्ड interpolation में आप नीचे के डेटा के यानी आगे के डेटा के ट्रेंड्स देखते हैं। अब हम बात करते हैं formula for central differences. Okay, अब जैसे मान लीजिए आपको वैल्यू पता करनी है 2007 पे, 2006 यहाँ पे लिख दिया, एक काम करो इसको 7 कर लो। ओके, इसको 7 कर लो, और अब मान लो आपको कि 2006 पर रिजल्ट चाहिए, आपको किस पर रिजल्ट चाहिए? 2006 पर। तो देखो ये जो है डेटा जो है मिडिल रेंज में आएगा, तो यहाँ पर हम लगाते हैं formula for central differences. Okay, मतलब कि 2001 से लेकर 2004 तक इसमें आ जाएगा, फॉरवर्ड इंटरपोलेशन में आ जाएगा। 2008 से लेकर 2009 के बीच का कोई भी डेटा जो होगा, एज एन एग्जाम्पल है, कुछ भी हो सकता है, तो ये किसमें आ जाएगा? बैकवर्ड इंटरपोलेशन में। और यहाँ पर 2004 से लेकर 2008 के बीच का कोई भी जो डेटा होगा वो किसमें आ जाएगा? वो आ जाएगा आपका सेंट्रल डिफरेंसेस में। तो सेंट्रल डिफरेंसेस के लिए formula फॉर सेंट्रल डिफरेंसेस के अभी आपने देखा फॉरवर्ड इंटरपोलेशन, बैकवर्ड इंटरपोलेशन, वो एक्सट्रीम डेटास के लिए था, एक्सट्रीम वैल्यूज़ के लिए था, मतलब लार्ज कोने की वैल्यू शुरुआती और अंतिम वैल्यू के लिए था। अब बात करते हैं सेंट्रल के लिए, तो सेंट्रल में आपके पास सेंट्रल डिफरेंसेस का formula लगेगा। ओके, तो इसके लिए कौन कौन से formula है? एक इसके लिए लगेगा आपका गॉस फॉरवर्ड formula. कौन सा लगेगा? गॉस फॉरवर्ड formula. दूसरा लगेगा आपके पास इसमें गॉस बैकवर्ड formula. ओके, तीसरा formula जो बनता है वो इन दोनों के एवरेज से निकलता है, जिसको हम स्ट्रिलिंग formula बोलते हैं। तीसरा formula जो होता है वो स्ट्रिलिंग formula कहलाता है। ओके, और चौथा formula क्या कहलाता है? चौथा formula आपके पास कहलाता है बेसेस। ओके, यहाँ पे मैंने स्ट्रिलिंग लिख दिया गलती से, तो यहाँ पर ये चौथा जो formula कहलाता है B A double S E S, Basses formula कहलाता है, ठीक है ना। तो ये सारे फॉर्मूले आपको लगाने पड़ेंगे। तो अब हम क्या शुरू करेंगे? अब हम आज का टॉपिक है हमारा Newton forward interpolation and Newton backward interpolation. इसको न्यूटन फॉरवर्ड formula और इसको न्यूटन बैकवर्ड formula भी बोलते हैं। और मैं आपको बता चुका हूं कि ये फॉर्मूले कब लगेंगे जो आपके पास है इक्वल इंटरवल वाले हैं। कैसे हैं? इक्वल इंटरवल वाले, मतलब भले ही यहाँ पे मैंने अनइक्वल इंटरवल दिए हैं, बट आपको ये जो फॉर्मूलेज लगेंगे ये किस में लगेंगे? इक्वल इंटरवल में लगेंगे। ओके, तो इक्वल इंटरवल पे आपके पास जो फॉर्मूल जो गैप बनेगा वो किस तरीके से बनेगा, ये इक्वल इंटरवल के लिए है, तो मुझे इसको यहीं पर लिख देना चाहिए। ओके, तो जैसे यहाँ पे मैंने देखिए यहाँ तक मैंने इक्वल इंटरवल दिया है, 81 के बाद दो साल के बाद 83 आएगा, 83 के दो साल के बाद क्या आएगा? 85 आएगा। यस, तो यहाँ तक तो ये सूट कर जाएगा, बट आगे ये सूट नहीं करेगा क्योंकि ये इंटरवल जो है इक्वल नहीं है। तो याद रखिएगा कि ये जो फॉर्मूले होते हैं आपके न्यूटन फॉरवर्ड और न्यूटन बैकवर्ड जो है वो किस में लगेगा आपका, वो इक्वल इंटरवल के लिए लगेगा, ठीक है ना। तो मैं आपके सामने एक इक्वल इंटरवल लिख देता हूँ। जैसे मान लीजिए आपके पास जो एक्स का मैं वैल्यूज़ दे रहा हूँ आपको, और यहाँ पे कॉरस्पॉन्डिंगली क्या है, एफ एक्स है, तो एक्स के वैल्यूज़ मैं आपको कितने दे रहा हूँ, 90 71, ओके, then 1981, then कितना 1991, then 1990, sorry 2001, तो यहाँ जो इंटरवल्स हैं ये क्या दिख रहे हैं आपको, ये आपको इक्वल इंटरवल दिखाई दे रहे हैं। ओके, तो कैसे इंटरवल दिखाई दे रहे हैं, इक्वल इंटरवल। तो आज का टॉपिक हमारा क्या है, आज का टॉपिक है हमारा forward formula, Newton's forward formula and Newton's backward formula. तो आपको मैं आज न्यूटन्स फॉरवर्ड फॉर्मूले और न्यूटन बैकवर्ड फॉर्मूले पढ़ाएँगे। और रही बात इनइक्वल इंटरवल की बात, ओके, इनइक्वल इंटरवल जो है वो हम बाद में उसको unequal interval, not unequal, sorry unequal, जो अनइक्वल इंटरवल पर हम किस तरीके से वैल्यूज़ निकालते हैं वो हम बाद में कभी डिस्कस करेंगे, उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। बट अभी फ़िलहाल हम पढ़ेंगे न्यूटन्स का formula for forward and for backward. तो स्टार्ट करते हैं न्यूटन का फॉरवर्ड एंड backward formula. तो चलिए देखिए एक एग्जांपल लेता हूं मैं आपके सामने। आपके सामने में मैं ये x की कुछ वैल्यूज़ दे रखा हूं और ये आपके सामने क्या है, एफ एक्स है, और आपके सामने x की वैल्यूज़ हैं 75, 80, 80 एंड 87, 90, 94, और इन पर जो आपका आउटपुट आ रहा है वो कितना है, एफ एक्स इक्वल टू है 670, 685, 750, 800 एंड 919। तो आपको इस पर जो है सबसे पहले ये देखिए कि आपको जो इंटरपोलेट यदि मान ले मैंने कोई भी वैल्यू पर आपको वैल्यू निकालने को बोला, फॉर सपोज मैंने आपको 82 पर वैल्यू निकालने को बोली, ओके, तो 75 80 है। अब यदि फॉरवर्ड interpolation लगाना, मैं 82 नहीं दे रहा हूँ आपको, क्योंकि 82 के लिए तो फिर आपके पास में क्या लगेगा, जो सेंट्रल वाला सेंट्रल डिफरेंस का formula होता है, मैंने आपको बताया था formula for the central differences, वो लग जाएगा क्योंकि सेंट्रल के टर्म आ जाएंगे। तो सबसे पहले यदि मान लीजिए मैंने आपको 70 ऑफ 78 पर बोला वैल्यू निकालने के लिए, तो आप सबसे चेक करिए कि इक्वल इंटरवल है कि नहीं है। ओके, तो यहाँ पे देखिए 75 से लेके 80 का जो इंटरवल आपके पास बन रहा है वो कितना बन रहा है, 5 बन रहा है। फिर यहाँ पे कितना बन रहा है, 2 बन रहा है। फिर यहाँ पे कितना बन रहा है आपके पास में, 3 बन रहा है। और यहाँ से इंटरवल आपके पास में कितना बन रहा है, 4 बन रहा है। मतलब यहाँ पर इक्वल इंटरवल नहीं है। मतलब आप जो इक्वल इंटरवल वाली जो मेथड आपने को मैंने बताई, कौन कौन सी मैंने बताई, इक्वल इंटरवल की मेथड मैंने आपको बताई थी, है ना, Newton forward formula, Newton backward formula, ये सारी मेथड मैंने आपको बताई थी, यहाँ पे लिखी हुई है देखिए। इक्वल इंटरवल के लिए मैंने आपको बताई न्यूटन फॉरवर्ड और न्यूटन बैकवर्ड, ठीक है ना। तो ये कोई भी फॉर्मूले उस समय ना न्यूटन फॉरवर्ड लगेगी, ना न्यूटन बैकवर्ड लगेगी, और ना ही यहाँ पर Gauss forward, Gauss backward, Bese's formula, Stirling formula, कुछ भी नहीं लगेगा। तब आपको अनइक्वल इंटरवल के लिए कौन सा formula लगाना पड़ेगा, अनइक्वल इंटरवल के लिए नोट कर लीजिए, आपके पास जो फॉर्मूले लगेंगे वो हैं Lagrange's interpolation formula for unequal interval, एक तो ये लगता है Lagrange's interpolation formula for unequal interval, और दूसरा है Newton divided difference, Newton divided difference. तो इस चैप्टर में मैं आपको आने वाले समय में आपको अनइक्वल इंटरवल के लिए भी Lagrange's interpolation formula for unequal interval and Newton divided difference भी मैं आपको बताऊंगा। ओके, अब इतना पढ़ने के बाद एक चीज़ और आएगी आपके पास में, यदि आपको बोल देगा कि एफ डैश ओके 86 क्या होगा, एफ डैश 86 मतलब आपको डिफरेंशिएशन पूछेगा एफ डैश 86। देखिए 86 यहाँ पे डेटा बीच में आएगा, यहाँ पर कहीं पर आएगा और उस पर क्या मांग लिया है, डेरिवेटिव। तो उसको जानने के लिए हम जानेंगे कि NUMERICAL डिफरेंशिएशन क्या होता है। उसको जानने के लिए हम क्या जानेंगे, NUMERICAL डिफरेंशिएशन क्या होता है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। तो ये सब हम लोग फ्यूचर में डिस्कस करेंगे, क्योंकि सबसे पहले तो हमें अभी क्या पढ़ना है, हमें सबसे पहले इक्वल इंटरवल के लिए बातें करनी है। तो अभी हम टॉपिक में आगे पढ़ने वाले हैं क्या, equal interval. Okay, interpolation for equal interval. Okay, तो हम डिस्कस करेंगे interpolation फॉर इक्वल इंटरवल, मतलब इन इक्वल इंटरवल के लिए हम इंटरपोलेशंस को देखने वाले हैं, है ना। तो हम इक्वल इंटरवल्स के लिए इंटरपोलेशंस को देखने वाले हैं, जिसमें कि हम सबसे पहले आपके सामने डिस्कस करने जा रहे हैं अभी Newton forward and backward interpolation. तो हेडिंग डाल लीजिए आप लोग अपनी कॉपी में, okay, Newton forward and backward interpolation. Okay, तो हेडिंग डाल लीजिए Newton forward and backward interpolation. हम इसको कंटिन्यू करेंगे, ठीक है ना। तो आपको याद आ गया होगा कि न्यूटन फॉरवर्ड interpolation हम क्यों करते हैं। अच्छा, किस में लगेगा ये, किस में लगेगा ये, इक्वल इंटरवल के लिए। किस में लगेगा, इक्वल इंटरवल के लिए। तो मैं यहाँ आपके सामने कुछ इंटरवल ले लेता हूँ। एक्स आई आपके सामने एक्स इंटरवल है, आई को हटा दो, और एफ एक्स उसके करस्पॉन्डिंगली वैल्यू है। तो मैं आपके सामने कुछ इंटरवल 1991, ओके, फिर चार ऐड कर दो तो उन्नीस सौ पंचानवे, फिर चार ऐड कर दिया तो 1999, ओके, एंड फिर चार ऐड कर दिया तो 2003 आ गया। आपको वैल्यू किस पर निकालनी है, आपको वैल्यू सपोज निकालनी है 1992 पे, ओके। तो क्या लगेगा आपका, फॉरवर्ड interpolation formula लगेगा, और हम इसके ट्रेंड्स को, आगे वाले ट्रेंड्स को देखेंगे। आइए करते हैं फॉरवर्ड interpolation की टेक्निक को समझेंगे, ओके। तो यहाँ तक, इसके बाद हम आगे कंटिन्यू कर रहे हैं, चलिए करते हैं।
ओके, तो चलिए हम न्यूटन फॉरवर्ड interpolation को समझने के लिए क्वेश्चन, फॉरवर्ड और backward interpolation को समझने के लिए क्वेश्चन करते देखिए। यहाँ पे क्वेश्चन लिखे आप लोग, estimate the population for the year 1895 and 1925 for the following stats. मतलब आपके सामने कुछ डेटा दिए गए हैं।
सॉरी बच्चों, माइक लगाना भूल गया था, अब कंटिन्यू करते हैं एक बार फिर से।
तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है आपके पास में, estimate the population for the year 1895 and 1925 from the given stats. आपके सामने कुछ स्टेटस दिए गए हैं यहाँ पे और आपको जो है ये फाइंड करनी है आपको पॉपुलेशन किस डेटा के लिए, 1895 के लिए और 1925 के लिए। इनिशियली जो आपके पास क्वेश्चन बन के आएगा कुछ इस तरीके से आपके पास में टेबल बनी रहेगी क्वेश्चन की। आपके पास यहाँ पे ईयर लिखा रहेगा और यहाँ पे नीचे रहेगी पॉपुलेशन, आपके सामने ईयर लिखे रहेंगे, जैसे यहाँ पे 1891 लिखा है, ओके, then इसके बाद 1901 लिखा है, देन इसके बाद क्या है 1911 लिखा है, और आपको जो है कितना लिखा है इसके बाद 1911 के बाद 1921 एंड 1931, ओके, 1921 एंड 1931, और यहाँ पर कुछ ना कुछ वैल्यूज़ दी गई हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले मैंने आपके लिए यहाँ पर वर्टिकल टेबल बना दी है। देखिए इस तरीके से वर्टिकल टेबल बना दी है मैंने। सबसे पहले देखिए ईयर लिख लीजिए, ओके, ईयर जो आपके पास है और पॉपुलेशन है। अब आपको करना क्या, अब आपका सोल्यूशन यहाँ से शुरू होता है। ईयर को आप तुरंत क्या नाम दे देंगे, एक्स का नाम दे दीजिए। ईयर जो आपका एक्स है और जो पॉपुलेशन है वो आपका क्या है, एफ एक्स है। पॉपुलेशन आपकी क्या है, वो एफ एक्स है, ओके। अब चलिए बनाते हैं सवाल को, कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहले चेक करिए कि ये जो डेटा है ये इक्वल इंटरवल है कि नॉन इक्वल इंटरवल। तो यदि आप यहाँ का देखें इंटरवल तो 1891 टू 1901 10 का गैप है, आगे भी 10 का गैप है, आगे भी 10 का गैप है, 10 10 का गैप है। मतलब यहाँ पर क्या है, ये इक्वल इंटरवल है। तो हम यहाँ पर अब स्वयं से समझ जाएंगे कि हमें न्यूटन फॉरवर्ड इंटरपोलेशन का formula यहाँ पे लगाना है, ओके। तो हमने एफ एक्स लिख लिया। और अब आप देखो एक चीज़, मतलब न्यूटन इंटरपोलेशन का formula फॉरवर्ड लगाना है बैकवर्ड लगाना है, ये तो बात की बात है। अब हमें देखो एक वैल्यू कहाँ पे निकालनी है, 1895 पे, मतलब इसके यहाँ पर कोई वैल्यू है, यहाँ पर 1895, यहाँ पर कहीं पर होगी 1895, ओके। तो आपको कहाँ के ट्रेंड चेक करने पड़ेंगे, आगे के ट्रेंड चेक करने पड़ेंगे, ओके। 1895 आपको वैल्यू निकालनी है तो आगे के ट्रेंड यहाँ पर आपको चेक करने पड़ेंगे। तो ये कहलाएगा न्यूटन फॉरवर्ड इंटरपोलेशन। पहले वाले में आपको 1895 पर वैल्यू निकालने के लिए, क्योंकि जस्ट पहली वैल्यू के कुछ देर बाद ये वैल्यू निकल रही, तो 19 न्यूटन फॉरवर्ड इंटरपोलेशन। एंड दूसरी क्या है 1925, तो 1925 जो है उसमें बेस क्या बनेगा आपका 1931 बनेगा, ओके। तो आपको बैकवर्ड इंटरपोलेशन लगाना पड़ेगा। सबसे पहले फॉरवर्ड इंटरपोलेशन में बेस क्या बनेगा आपका 1891 बनेगा, ओके। तो 1891 आपका जो है वो फॉरवर्ड इंटरपोलेशन के लिए बेस बन जाएगा और 1931 जो है बैकवर्ड इंटरपोलेशन के लिए आपका बेस बन जाएगा। अब आइए इसको सॉल्व करते हैं, कैसे सॉल्व करेंगे देखिए। तो अब ये डेटा आपने लिख लिया, बड़ी अच्छी बात है, डेटा आपने लिख लिया है। हम्म?
अब देखिए 1891 के करस्पॉन्डिंग डेटा क्या है? 46 है। ये भी लिख लो, ये टेबल बना लो आपने एफ़ एक्स एक्स बना लिया एफ़ एक्स बना लिया। अब आपको करना क्या है? अब आपको जो है, आपको निकालना है फॉरवर्ड डिफरेंस ओके तो ये जो है पहला कहलाता है, इसको बोलते हैं हम फ़र्स्ट फॉरवर्ड डिफरेंस इसको हम लिखते हैं क्या डेल्टा एफ़ एक्स इसको हम लिखते हैं क्या डेल्टा एफ़ एक्स क्योंकि हम आंसर लिख रहे हैं इसलिए हम पिंक कलर का यूज़ कर रहे हैं। आंसर को मैं पिंक कलर से लिख रहा हूँ, ये मान के चल रहे हैं। तो फ़र्स्ट फॉरवर्ड डिफरेंस देखिए 46 में से 66 यहाँ पे गया, या sixty six minus forty six जो भी आप समझना समझ लो। ओके तो आपने क्या लिख दिया 20 then 66 और 81 का जो डिफरेंस है वो कितना है? 15 है। 81 और 93 का डिफरेंस कितना है? 12 है। और 93 और 101 का जो डिफरेंस है वो कितना आ रहा है आपके पास में? 8 आ रहा है। तो ये आपने सारे के सारे डिफरेंस लिख लिए। अब इसके बाद में आप क्या करेंगे? इसके बाद में आप जो है सेकेंड फॉरवर्ड डिफरेंस करेंगे। तो देखिए इन दोनों का डिफरेंस आपके पास कितना बन रहा? पंद्रह में से बीस माइनस गया, कितना बचा? पाँच बच गया। देन इसके बाद पंद्रह में से बारह बज गए। देखिए बारह में से पंद्रह, ओके। तो <clears throat> एक मिनट, आगे में से पीछे होता है तो ये माइनस आ जाएगा। फिर बारह में से पंद्रह माइनस हो जाएगा तो आपको क्या लिखना है? माइनस का थ्री और आठ और माइनस का बारह, कितना हो गया? माइनस का चार। देन इसके बाद आपको लिखना है क्या? इसके बाद आप जो बनाएँगे वो कहलाता है del three F X. Okay, yes. तो देखिए ये क्या बन जाएगा? माइनस थ्री और माइनस माइनस फाइव। ओके, इसको थर्ड फॉरवर्ड डिफरेंस बोलते हैं। तो minus three minus minus F, तो कितना हो गया? प्लस का टू हो गया, प्लस का टू। एंड ये कितना हो गया अपने पास? Minus four minus minus three, तो ये हो गया अपने पास प्लस का वन। ओके, तो ये थर्ड फॉरवर्ड डिफरेंस निकल चुका है। ओके, देखिए ये जो प्रोसेस हुई है इसमें एक चीज़ आप याद रखिएगा, एक चीज़ आप याद रखिएगा कि जो आपके पास में डिफरेंस आपको निकालना है तो नेक्स्ट माइनस प्रीवियस करना है। तो आप लिख लीजिए कि जो डिफरेंस आप निकाल रहे हैं यहाँ पे, ओके, जो डिफरेंस आप निकाल रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, डिफरेंस ऐसा लिख लो कि डिफरेंस इक्वल्स टू है अगला माइनस पिछला। ओके, मतलब अगले में से पिछला लेना है। ओके, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, नेक्स्ट में से प्रीवियस को माइनस करना, आपको डिफरेंस को याद रखिएगा, है ना। तो डिफरेंस पॉजिटिव नेगेटिव जो भी आप उसको लिखते जाइएगा एज यूजुअल, बट आपको नेक्स्ट में से प्रीवियस माइनस करना है, ठीक है। अब चलिए क्वेश्चन को आगे बढ़ाते हैं। देखिए थोड़ा यहाँ गलती हुई है मुझसे, माइनस फोर और माइनस का minus three that is equal to minus का फोर प्लस का three that is equal to कितना आएगी, माइनस वन। तो यहाँ पे वैल्यू चेंज कर लीजिए, यहाँ पे वैल्यू लिख लीजिए कितना माइनस वन, मतलब इन दोनों का डिफरेंस कितना आया है माइनस वन, और इन दोनों का डिफरेंस जो आया कितना बना है प्लस टू है। चलिए अब हम अपने मुख्य काम की ओर वापस लौटते हैं, जिसके लिए हम इस इटरेशन को यूज़ कर रहे थे, interpolation को यूज़ कर रहे थे। हमें करना क्या था, हमें जो है 1895 पर वैल्यू फाइंड करनी है। तो सबसे पहले आइडिया लगाइए कि 1895 पर हमें क्या यूज़ करना है। तो 1891 को अगर हम बेस मानेंगे तो 1895 इसके आगे बैठा हुआ है, मतलब हम यहाँ पर न्यूटन फॉरवर्ड interpolation का formula लगाएंगे। ओके, तो हम यहाँ पर न्यूटन फॉरवर्ड interpolation का formula यूज़ करेंगे। ओके, तो देखिए इसमें हमें फॉरवर्ड देख करके, फॉरवर्ड का हम ट्रेंड देख करके जो हम इसमें formula लगाएंगे, क्योंकि हमारे पास 1891 के आगे 1895 है, तो हम इसका आगे का ट्रेंड देख सकते हैं। तो नोट करिए न्यूटन फॉरवर्ड formula क्या होता है, F of A plus H U equal to F of A plus, तो ये formula मैंने पूरा लिख दिया है, देखिए एक बार पढ़ देता हूँ ये formula. Okay, F of A plus H U equals to F A plus U upon factorial one D F A plus U into U minus one upon factorial two D square F A plus U into U minus one U minus two upon factorial four, sorry यहाँ पे फैक्टोरियल थ्री आएगा। Okay, and u into u minus one u minus two u minus three upon factorial four D four F A. तो ये formula आप अच्छे से याद कर लीजिए, क्योंकि इसको याद करे बिना काम नहीं चलेगा। सो ये आपका जो है न्यूटन फॉरवर्ड interpolation का formula है। ठीक है, ठीक है, तो ये formula हमने लिख लिया। अब इसके आगे हम करते हैं, तो हमें किसकी वैल्यू चाहिए, देखिए हमें जो एस्टिमेट करनी है वैल्यू वो हमें दी गई है 1895 की, मतलब हमें जो है एफ ऑफ 1895 यहाँ पर निकालना है। ओके, मतलब यहाँ पर a plus H U जो होगा वो कितना हो जाएगा, 1895 हो जाएगा। ओके, तो आपने क्या कर दिया कि a plus H U जो आप कितना रख रहे हो 1895, तो a plus H U equals to 1895। अब देखिए आपको a किसको मानना है, जो आपका बेस है फर्स्ट फॉरवर्ड interpolation के लिए आपका जो बेस है वो क्या है 1891, तो इसको आप a लेते हो। ओके, ये आपका a बन जाएगा, तो आपने इसको ले लिया a, तो कितना है 1891, और h मतलब कि जो गैप है, h मतलब हाइट, क्लास हाइट जो है, h जो है उसको आप कह दो क्या, क्लास हाइट।
तो एच जो आपका गैप है कितने का है, टेन का गैप है, तो ten multiply by U equals to कितना हो गया एटीन नाइन्टी फाइव। सो यहाँ से ten U equals to eighteen ninety five minus कितना हो गया eighteen ninety one. So ten U equals to कितना हो गया एटीन नाइन्टी फाइव में से आप एटीन नाइन्टी वन को माइनस करोगे तो four zero zero one, okay zero हो गया ये, सॉरी। सो फोर अपॉन कितना हो गया टेन हो गया, okay. So U equal to कितना आ गया ज़ीरो पॉइंट फोर आ चुका है, तो ये आपको यू मिल चुका है। चलिए अब इसके बाद में हमें क्या लगाना है, न्यूटन का ये जो formula है, हमें देखिए सब चीज़ें हमारे हाथ में आ चुकी हैं, हमारे पास सारी वैल्यू हमारे हाथ में आ चुकी है। अब हमें जो है formula लगाना है न्यूटन के interpolation का, जिसको हम न्यूटन फॉरवर्ड interpolation बोलते हैं। ओके, तो देखिए अब इसको आगे कैरी करते हैं, तो u equals to zero point four हमारे पास आ चुका। तो अब देखिए जो हमने formula पढ़ा है, कौन सा, न्यूटन फॉरवर्ड डिफरेंस का formula, हमें निकालनी वैल्यू किस पर, एफ वन एट नाइन फाइव पर, एटीन नाइन्टी फाइव पर वैल्यू निकालनी है, जो कि हमें क्वेश्चन ने पूछा गया है कि एफ एटीन नाइन्टी फाइव पर वैल्यू क्या होगी। देखिए क्वेश्चन ने कहाँ पर पूछा था, ये पूछा था क्वेश्चन ने कि एफ एटीन नाइन्टी फाइव पर वैल्यू क्या होगी। ये पूर दो वैल्यू पूछी गई हैं, एक एटीन नाइन्टी फाइव और नाइनटीन ट्वेंटी फाइव। तो एटीन नाइन्टी फाइव पर वैल्यू निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा मैं जूम करके इसको दिखाता हूँ। देखिए करा क्या गया आपने, ओके। तो एटीन नाइन्टी फाइव पर वैल्यू निकालने के लिए आपको क्या करना है, देखिए यस हाँ, सबसे पहले आपको देखिए यहाँ पर आपने एटीन नाइन्टी फाइव पर वैल्यू निकालने के लिए आपको एफ जो formula बन रहा है उसको देखो एक बार। formula आपके पास क्या बना है, formula आपके पास बना हुआ है F A plus U upon factorial one del F A plus U into U minus one upon factorial two del square F A plus U into U minus one और U U minus two, okay, into del cube F A. ये formula आपके पास बना हुआ है। और U U minus one, U minus two, U minus three upon factorial four del की पावर फोर एफ ए, इस तरीके से आगे ये जाता रहेगा। ओके, चलिए देखिए, तो अब कहाँ चलिए, ऊपर चलिए और यहाँ पर सबका नाम दे दीजिए। ये जो आपके पास दिख रहा है ये आपके पास में एफ ए है, सबसे पहला जो दिया गया है एफ एक्स से क्या मिलता है आपको एफ ए। फिर फर्स्ट क्या मिलेगा आपको, मिलेगा डी एफ ए, इसी को बोलते हैं डेल एफ ए। फिर मिलेगा आपको डेल स्क्वायर एफ ए, तीसरा मिलेगा del square del cube F A, और लास्ट में आपको क्या आ चुका है डेल की पावर फोर एफ ए। ये वैल्यू मैंने अभी निकाल दी, माइनस वन माइनस टू तो माइनस थ्री आ जाएगी, मतलब जो फोर्थ फॉरवर्ड डिफरेंस आया है वो आ चुका है। अब आपको ये सारी वैल्यू जो है यहाँ पे पुट करनी है, तो आराम आराम से ये वैल्यू पुट करिए और निकालते जाइए। देखिए तो सबसे पहले आपके पास में एफ ए आया है, तो एफ ए कितना है देखिए, एफ ए आपके पास में है फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स है, फोर्टी सिक्स प्लस यू कितना है zero point four upon factorial one plus, देखिए ये आ चुका है Plus del F A okay multiply by del F A तो multiply by del F A del F A आपके पास कितना आया देखिए, डेल एफ ए आपके पास आया है ट्वेंटी, तो ये वाली वैल्यू आ जाएगी D F A, D F A आपके पास में कितना आ जाएगा, ट्वेंटी आ जाएगा, okay into twenty plus U into U minus one, तो इसको मैं लिख सकता हूँ zero point four into zero point four minus one कितना हो जाएगा, sorry zero point four minus one, इसको लिख ही दो, zero point four minus one upon कितना, factorial two, two into one, और डेल स्क्वायर एफ ए की वैल्यू देखिए, डेल स्क्वायर एफ ए की वैल्यू जो है, डेल स्क्वायर एफ ए की वैल्यू जो आ रही है अपने पास कितनी आ रही, माइनस फाइव, तो यहाँ पे माइनस फाइव, ओके। फिर इसके बाद you zero point four, फिर zero point four minus one, zero point four minus two, okay, upon में कितना आएगा, factorial three, so three into two into one, जिसको अपन डायरेक्टली थ्री टू जा क्या लिख सकते हो, सिक्स भी लिख सकते हो, ओके। तो इसको मैंने यहाँ पे क्या लिख दिया, सिक्स लिख दिया है, इंटू डेल की power three, okay, third forward difference की वैल्यू जो आई है तो वो मैं देखता हूँ, थर्ड फॉरवर्ड डिफरेंस यहाँ पे कितना है आपके पास में, प्लस टू आया हुआ है, थर्ड फॉरवर्ड डिफरेंस यहाँ पे प्लस टू है, तो थर्ड फॉरवर्ड डिफरेंस यहाँ पे लिख दीजिए प्लस टू, प्लस टू, और लास्ट में फिर चलते हैं, लास्ट में देखिए फोर्थ वाला जो टर्म है अपने पास में, जो फोर्थ पावर में बन रहा है, ठीक है, तो फोर्थ पावर लिख रहा हूँ मैं आपके पास में, फोर्थ पावर में देखिए zero point four into zero point four minus one into zero point four minus two into zero point four minus three, ये फाइनली आपके पास zero point four minus three, और फिर इसके बाद में आप यहाँ क्या लिखेंगे, four into three into two, four three ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा कितना हो गया ट्वेंटी फोर, और लास्ट में आपके पास में जो फोर्थ फॉरवर्ड डिफरेंस आया वो कितना आया माइनस थ्री। तो ये जो टेबल आपने ऊपर बनाई है इसका आपको बहुत ज़्यादा यूज़ करना पड़ रहा है, एक चीज़ आप समझ पा रहे हैं, ठीक है ना। ये जो टेबल आपने बनाई थी, देखिए पूरे एक पेज में भी नहीं आ रही, इतनी बड़ी टेबल है कि इसको हमको पूरा आपको ऐसे करके दिखाना पड़ रहा है। तो ये, ये जो टेबल है आपकी, ये जो टेबल है इसमें सबसे पहले क्या है, एफ ए है, फिर, फिर डी एफ ए बनता है, फिर डी स्क्वायर एफ ए, फिर डी क्यूब एफ ए, और फाइनली डी की पावर फोर एफ ए, और आगे होता तो आगे भी बनता, बट इतना काफ़ी है हमारे पास में, ये आ चुका है। अब इसको, इस बड़ी सी कैलकुलेशन को हमको सॉल्व करना है, फिर हमारा वैल्यू आएगी, ओके। तो ये जो बड़ी सी कैलकुलेशन हमारे पास आ चुकी है, जिसमें हमारे पास टोटल टर्म के देखिए कितने हैं, एक तो ये है, दूसरा आपके पास में ये टर्म है, तीसरा आपके पास में ये टर्म है, चौथा आपके पास में ये टर्म है, और पांचवा आपके पास में ये टर्म है, ओके। तो ये सारी वैल्यूज़ हमें सॉल्व करनी है। तो आइए इसको हम सॉल्व करते हैं। ओके, तो चलिए देखिए इस कैलकुलेशन को करने के लिए आपको बहुत ही ज़्यादा सावधानी बरतनी पड़ेगी। आइए इस कैलकुलेशन को कैसे करते हैं देखिए। तो 0.4 को सबसे पहले जो है आप यहाँ पे डेसिमल में अगर तोड़ लोगे तो ये कितना हो जाएगा, मल्टीप्लाई बाई 10 हो जाएगा और ये कैंसिल हो जाएगा तो फोर टू जा कितना बच गया है, एट बच गया है। ओके, अब देखिए आराम आराम से आपको पूरी कैलकुलेशन करना है। अगर आपने जल्दबाजी करी, कुछ भी गलती हुई तो पूरा का पूरा क्वेश्चन जो होता है वो गलत हो जाता है। देखिए यहाँ पे ये माइनस है तो आप सबसे पहले क्या करो, इसको माइनस कर दो क्योंकि ये माइनस तो बाहर आ जाएगा। ओके, अब आपके पास कितना बच गया, 0.4 बच गया है। अगर वन में से आप 0.4 माइनस करते तो 0.6 होता, बट 0.4 में से 1 माइनस होगा तो कितना बचेगा, माइनस का 0.6। तो ये माइनस माइनस प्लस हो गया और 0.6 यहाँ लिख दीजिए। तो आपने क्या लिख दिया है, 0.4 लिख दिया है, माइनस का ये 0.4 में से 1 गया, 0.6 बचा कितना, 5, और यहाँ पे 5 और फैक्टोरियल 2 का कितना हो गया आपका, 2 हो गया, ठीक है ना। चलिए प्लस, अब देखिए 0.4 ठीक है लिख दो आपने, 0.4 माइनस वन तो कितना हो गया, माइनस का 0.6, तो ये जो है ये प्लस की जगह क्या आ जाएगा, माइनस आ जाएगा। और 0.4 माइनस टू, अगर आप 2 में से 0.4 माइनस करते तो कितना आता 1.6, तो ये कितना हो जाएगा माइनस वन पॉइंट सिक्स, मतलब प्लस का 1.6 हो जाएगा, ठीक है ना, प्लस का 1.6। और इसके बाद ये 2 भी बैठा हुआ था, I think के interpolation का जो आया हुआ था 2 वो है, एक बार देख लें गलती ना हो जाए, एग्जैक्टली प्लस टू, तो पहले माइनस फाइव था और फिर आपके पास कितना आया है प्लस टू। तो ध्यान रखिएगा, पीछे भी नज़र एक बार देखते जाइएगा, एक बार माइनस फाइव आया है, एक बार प्लस टू आया है, तो मल्टीप्लाई बाई यहाँ ले लीजिए प्लस टू और यहाँ पे कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, ठीक है। अब लास्ट आपके पास बचा है, कैसे करेंगे देखिए इसको, यहाँ पे प्लस लगाइए तो 0.4 है तो 0.4 रहने दीजिए, ओके। आ, अब 0.4 के बाद जो है आपका, 0.4 के बाद जो है आपका कितना बचेगा देखिए, हम्म 0.4 के बाद 0.4 माइनस वन, तो ये आपको इसको क्या करिए, इसको माइनस कर दीजिए, क्योंकि 0.4 मल्टीप्लाई बाई 0.4 माइनस वन कितना आ जाएगा, 0.6 आ जाएगा। ओके, बहुत दिमाग को एक्टिव रखना पड़ता है इस समय, इसलिए क्योंकि थोड़ी सी गलती हुई और क्वेश्चन गया बहुत दूर हमसे। और 0.4 माइनस टू तो कितना आ जाएगा, फिर से आ जाएगा अपने पास में माइनस, तो माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, और ये हो गया 1.6। ओके, एंड 0.4 माइनस थ्री, ओके, तो 0.4 minus three that is equal to फिर से हो जाएगा माइनस। ओके, तो ये माइनस कितना हो जाएगा, देखिए थ्री में से 0.4 आप माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, 2.6 आ जाएगा। ओके, यहाँ पे आ गया कितना, मल्टीप्लाई बाई 2.6, ठीक है ना। ओके, थोड़ा सा मैं जगह बना लेता हूँ यहाँ पे, मुझे स्लाइड कर देता हूँ तो क्लियर दिख जाएगा। यस, देखिए तो मल्टीप्लाई बाई 2.6 इंटू कितना हो गया, माइनस का थ्री होल डिवाइडेड बाई कितना हो गया 24। ये लो जी, इतना आपके पास में आ, ये आ चुका है, ठीक है। तो सारी चीज़ें हमने कर ली है। थोड़ी स्लाइड को मैं छोटा कर लूँ तो मेरे को प्रॉपर व्यू इसका मिलने लग जाए। ये लीजिए, मैं इसको छोटा कर लिया हूँ।
तो मुझे इसका प्रॉपर व्यू पूरे स्केल में मिल रहा है। ये देखिए तो हमने क्या लिख दिया, 46 लिख दिया, फिर 0.4 point four into twenty कर दिया अपन ने, तो zero zero cancel plus eight हो चुका है। फिर 0.4 point four into zero point six हो गया ये, ओके, और माइनस माइनस प्लस हो गया ये, तो प्लस वन टू हो गया। नीचे इधर सिक्स आ गया, zero point four zero point four minus one minus हो गया, और फिर ये भी हो गया माइनस माइनस प्लस बचा टू, और फाइनली क्या जीरो पॉइंट फोर माइनस का, देखो तीन माइनस आएंगे, एक माइनस दो माइनस तीन माइनस, ओके ये माइनस है तो इसको भी यदि मैं डिसॉल्व कर दूंगा यहाँ पे इस माइनस को, तो ये कितना हो गया मेरे पास, प्लस हो गया है। अब सब कुछ सॉल्व हो चुका है। अब आपको लेना आपका साइंटिफिक कैलकुलेटर और इसको सॉल्व करते जाना है, ठीक है ना। तो साइंटिफिक कैलकुलेटर तो मेरे पास राइट now नहीं है, मैं यहाँ पर अपने वर्चुअल कैलकुलेटर से काम चलाने की कोशिश करता हूँ, तो मुझे एक मिनट का वक्त। ओके देखिए तो इसको सॉल्व करता हूँ मैं, तो 46 प्लस एट कितना हो गया, ये 54 हो चुका है। ओके प्लस देखिए 0.4 point फोर इंटू कितना आएगा, 0.4 point four into zero point six into five upon two, तो 0.4 point four into zero point six multiply by five, okay ये टोटल कर लिया, डिवाइड बाई कितना कर दीजिए, टू कर दीजिए, तो आंसर कितना आ गया हमारा, 0.6 आ गया, ठीक है ना। ये कितना आ गया हमारे पास, 0.6 आ गया, प्लस अब देखिए यहाँ पे ये कितना आ जाएगा, जो कट सकता है आप इसको काट दीजिए, यदि इसको डेसिमल में ब्रेक कर लोगे तो 10 हो जाएगा। ओके ये कितना हो गया, 2 हो गया है। अब आपके पास जो जो बच चुका है आप उसको उसको मल्टीप्लाई कर दो, और बहुत केयरफुली आप मल्टीप्लाई करना, नहीं तो थोड़ी सी भी मिस्टेक होगी तो पूरा का पूरा आपकी मेहनत मिट्टी में मिल जाएगी। तो 0.4 ओके मल्टीप्लाई बाई ऊपर कितना बचा है, 2 बचा है, मल्टीप्लाई बाई 1.6 बचा हुआ है। ओके आ, नीचे तो सब कुछ कैंसिल हो चुका है, इक्वल टू कर दिया, और डिवाइड बाई नीचे कितना है, डिवाइड बाई नीचे 10 बचा हुआ है। ओके वन जीरो, तो आंसर कितना आ चुका है मेरे पास, zero point one two eight, तो मैंने यहाँ लिख दिया zero point one two eight. Okay अब देखिए यहाँ पे यदि हम देखें तो यदि मैं इस, इसको तोड़ लूँ तो 10 हो जाएगा, इसको तोड़ लूँ तो कितना हो जाएगा, ये भी 10 हो जाएगा, और ये 4 से 6 कितना हो गया, 24, पूरा का पूरा कैंसिल हो गया। अब जो ऊपर की चीज़ें हैं उसको मल्टीप्लाई करना है, वो बड़े आराम से आप मल्टीप्लाई करिए। चलिए मैं करता हूँ मल्टीप्लाई, तो कितना है, 1.6 है। ओके मल्टीप्लाई बाई कितना हो गया, 2.6 है, और ठीक है मल्टीप्लाई बाई कितना हो गया, 3 हो गया। चलो ये कितना आ गया, ये हमारे पास आ चुका है 12.48, बट स्टिल नीचे हमें किसका डिवाइड करना है, 100 का, तो ये आ जाएगा कितना, zero point one two four eight, zero point one two four eight. Final step हमें ऐड करना है और कुछ भी नहीं बचा, फिर तो अब बहुत आराम से हो जाएगा। चलिए तो इसको ऐड करता हूँ मैं, तो क्या ऐड करना, देखिए fifty four plus zero point six plus Zero point one two eight okay plus zero point one two four eight ये टोटल चीज़ें आ चुकी है। तो इसका आंसर जो आ रहा है मेरे पास फिफ्टी फोर पॉइंट कितना आया भाई? Fifty four point eight five two eight okay fifty four point eight five two eight तो ये आपके पास में आ चुका है। और ये देखिए, ये मैच करिए इसको कि ये जो डेटा आ रहा है वाकई में सही आ रहा कि नहीं आ रहा है। एग्जैक्ट तो आप नहीं बता सकते हो, बट एक अप्रॉक्सीमेशन टाइप का आप निकाल सकते हो। देखो इसको मैं जूम इन कर देता हूँ। ये जूम इन, ओ माय गॉड, ये क्या हो गया भाई, नीचे चला गया। ओके, ये देखिए, सो ये जूम इन करने के बाद देखिए आपके पास जो डेटा था वो क्या था, आपके पास 1895 पर आपको वैल्यू निकालनी थी। ओके, 1895 पर आपको वैल्यू निकालने को जो थी, 1895 पर आपको जो वैल्यू निकालनी थी, देखिए अब 1895 पर जो वैल्यू आएगी वो 46 और 66 के बीच में आएगी, ठीक है ना। तो एक अनुमान आपको पता चल सकता है, यहाँ पर जो आपने वैल्यू निकाली है, यहाँ पर जो आपने वैल्यू निकाली है वो कितनी निकाली है, 54.8525, जो कि 46 और 56 के I think बीच में है। हमें जो वैल्यू आनी थी वो 46 और 66, okay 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 no problem. तो 46 और 66 के बीच में आनी थी, ओके। और ये वाकई में जो वैल्यू है ये 54 पॉइंट समथिंग आ रही है, ओके। तो मतलब हमारा आंसर बिल्कुल सही है और वैसे भी बिल्कुल सही किया है। चलिए, तो ये वाला पार्ट तो पहला पार्ट हो चुका है। अब इसके दूसरे वाले पार्ट की ओर चलते हैं। दूसरा वाला पार्ट देखिए क्या कह रहा है। दूसरा वाला पार्ट कह रहा है कि आपको जो वैल्यू निकालनी है वो 1925 पर निकालनी है। और 1925 किसके करीबी है, देखिए यहाँ से 1931 से आपको जो है बैकवर्ड इंटीग्रेशन लगाना पड़ेगा। अभी आपने फॉरवर्ड इंटीग्रेशन लगाया था, अब बैकवर्ड मतलब कि ऊपर की ओर चलोगे, ओके, पीछे वाले डेटास को देख करके वैल्यू एस्टिमेट करोगे तो ये कहलाएगा न्यूटन बैकवर्ड सॉरी इंटीग्रेशन, मैं बोल गया, माफ़ कीजिएगा, इसको बोलते हैं न्यूटन बैकवर्ड interpolation formula. तो अब हमें यहाँ पे लगाना है न्यूटन का बैकवर्ड interpolation formula. तो आइए लिखता हूँ मैं न्यूटन बैकवर्ड interpolation formula क्या होता है। देखिए, ओके, देखिए तो अब मैं न्यूटन बैकवर्ड interpolation का formula लिख रहा हूँ। तो f of a plus h u equal to f a plus u upon factorial one, okay. इसको नैबला बोलते हैं। ये जो आप बैकवर्ड इंटी दिख, दिख रहा है आपको, नीचे की तरफ दिख रहा है ना, इसको बैकवर्ड, सॉरी बैकवर्ड गलती से बोल गया मैं, है ना। वैसे तो बैकवर्ड interpolation formula में यूज़ होता है, ये बोलना चाहिए कि बैकवर्ड interpolation formula में ये जो ऑपरेटर यूज़ होता है इसको अपन क्या बोलते हैं, नैबला, ये सिंबल यूज़ होता है। F A plus u into u plus one. पिछले बार आपने देखा था, देखिए माइनस हो रहा था, इसमें क्या हो रहा है, ऐड हो रहा है। U into u plus one upon factorial two nabla square F A plus u into u plus one u plus two upon factorial three nabla cube F A plus u into u plus one u plus two u plus three upon factorial four Nabla four F A, इस तरीके से आपको चलते जाना है, ठीक है। अब देखिए, अब आपको वैल्यू किसकी निकालनी है, अब आपको जो वैल्यू निकालनी है, आ, किसकी वैल्यू निकालनी है, F of nineteen one nine two five आपको चाहिए, okay, F of one nine two five आपको चाहिए है। तो कुल मिला के आपको value F of one nine two five चाहिए है। तो आपके पास जो बेस बनेगा वो क्या बनेगा, वन नाइन थ्री you बनेगा, ओके। तो यहाँ पे आपके पास जो देखिए इनपुट में क्या है, ए प्लस एच यू है, और ए प्लस एच यू आपका कितना है, नाइनटीन ट्वेंटी फाइव। तो ए प्लस एच यू को क्या बोलोगे आप, A plus H U equal to nineteen twenty five, ये वैल्यू आपको चाहिए है, ओके। और बेस आपका क्या बनेगा इस बार, बेस आपका बनेगा नाइनटीन थर्टी फाइव। अभी मैंने बता दिया था आपको कि जो बेस बनेगा आपका क्या बनेगा, नाइनटीन, एक, सॉरी ये नाइनटीन थर्टी वन है, नाइनटीन थर्टी वन है, ओके। तो बेस आपका कितना बन जाएगा, नाइनटीन थर्टी वन बन जाएगा, ओके। बेस आपका कितना बन जाएगा, नाइनटीन थर्टी वन, एक मिनट सॉरी ये कुछ गड़बड़ हो गया। तो बेस आपका कितना बन गया, nineteen thirty one plus H U equal to nineteen twenty five, okay. So H U equals to one nine two five minus one nine two five minus one nine three one, H U equals to कितना हो गया, देखिए यहाँ आपके माइनस सिक्स हो गया, ये minus of six, so U equal to minus of six upon H की वैल्यू कितनी है, टेन है, क्योंकि एच की वैल्यू कितनी है, टेन है। सो आंसर कितना आ गया, माइनस का जीरो पॉइंट सिक्स। अब देखिए आपको क्या चाहिए है, अब आपको नेबला, नेबलास की वैल्यू चाहिए है। तो u तो आपके पास आ चुका है, क्योंकि u equal to कितना आ चुका है, माइनस का जीरो पॉइंट सिक्स। अब आपको फॉर्मूले में ये सारी की सारी वैल्यूज पुट करनी है, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैं फॉर्मूले की मैं सारी वैल्यूज पुट कर देता हूँ। तो चलिए मैं इस कलर के पेन से लिखता हूँ यहाँ पे, और वैल्यूज़ क्या बनेगी देखिए मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ। देखिए तो यहाँ पे जो वैल्यू बनेगी एफ ऑफ कितनी वैल्यू चाहिए आपको, 1925 is equals to F of A. तो अभी आपने देखा ए मैंने किसको माना है, ए मैंने मान लिया 1931, तो 1931 प्लस यू, यू कितना है, माइनस का 0.6 अपॉन वन, ओके। नेबला एफ ए, अब आप जानना चाहते हैं कि नेबला एफ ए क्या होगा, ठीक है ना, क्योंकि नेबला एफ ए की वैल्यू तो मैंने अभी तक आपको बताई नहीं है। तो देखिए नेबला एफ ए जानने के लिए आप क्या करिए, थोड़ा सा मैं इसको जूम आउट करता हूँ जिससे कि जल्दी से हम टेबल तक पहुँच जाएं। ये देखिए नेबला एफ ए आप कैसे पता लगा पाएंगे, इस चीज़ को समझिए पहले।
देखिए अभी आपने जो फॉरवर्ड डिफरेंशिएशन में फॉरवर्ड जो formula लगाया था, ओके, फॉरवर्ड interpolation में आपने ऊपर लिया था। अब जो backward interpolation लेंगे आप, उसमें आपको जो है नीचे की वैल्यूज़ आपको लेकर ही चलनी है, है ना। तो आपके पास में ये बन जाएगा। तो नीचे की वैल्यूज़ में जैसे जैसे आपको निकालना है वैसे वैसे उनकी वैल्यूज़ रखते जाइए, मार्क करते जाइए। तो ये आपके पास क्या बन जाएगा, ये आपके बन जाएगा नेबला एफ ए, ये आपके पास बन जाएगा क्या, नेबला स्क्वायर एफ ए, ये बन जाएगा नेबला क्यूब एफ ए, और ये बन जाएगा नेबला की power four F A. Okay yes, तो इस तरीके से आप चलेंगे और ये फाइनली आपका क्या बन जाएगा, ये नेबला की पावर फोर एफ ए बन जाएगा। ओके, तो ऊपर जो है वो फॉरवर्ड डिफरेंस बन रहा था और नीचे से जब आप चलेंगे तो ये नेबला की पावर फोर एफ ए बन जाएगा। चलिए तो हम इन वैल्यूज़ को ध्यान में रख लेते हैं कहीं पर। ओके, ये वैल्यूज़ क्या है, one hundred one eight minus four minus one minus three, one hundred one eight minus four minus one minus three, one hundred one eight और क्या है, क्या लिखा हमने values, one hundred one eight minus four minus one minus three. इन वैल्यूज़ को ध्यान रख लीजिए और बस आप पुट करते जाइए। तो देखिए क्या है formula हमारे पास में, तो डेल एफ ए मतलब नेबला एफ ए, तो फर्स्ट का क्या बन रहा है अपने पास में वन हंड्रेड वन बन रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पे कितना आएगा into one hundred one, sorry red pen से मुझे करना है इसको पिंक पेन से, इंटू वन हंड्रेड वन। फिर देखिए कितना है, ये वाला पार्ट हो चुका है, ये वाला पार्ट फर्स्ट वाला पार्ट हुआ अभी, है ना। फिर इसके बाद देखिए u into u plus one, तो u कितना हमारे पास, u हमारे पास में आया है zero minus zero point six है ना, तो u की वैल्यू है माइनस जीरो पॉइंट सिक्स और into minus zero point six plus one, ठीक है ना, into minus of zero point six plus one upon factorial two और नेबला स्क्वायर एफ ए। तो यहाँ पे मुझे थोड़ी सी जगह चाहनी पड़ेगी, नेबला स्क्वायर एफ ए लिखना है मुझे को। ओके, तो नेबला स्क्वायर एफ ए की वैल्यू के लिए जो हमने नेबला निकाला था वो कितना है, नेबला स्क्वायर एफ ए, तो यहाँ पे एट आया है, तो मल्टीप्लाई बाई मैं कितना कर देता हूँ, एट। ओके, मल्टीप्लाई बाई हमने यहाँ पे कितना कर दिया है, एट कर दिया है। चलिए वन हंड्रेड वन यूज़ हो गया है, एट यूज़ हो चुका है। अब इसके बाद में थर्ड वाला टर्म यूज़ होगा, तो plus u into u plus one u plus two, तो कितना है, u है minus zero point six into minus of zero point six plus one और जीरो पॉइंट सिक्स प्लस कितना two, whole divided by factorial three हो गया है। ओके, इंटू डेल ये नेबला क्यूब एफ ए, तो नेबला क्यूब एफ ए की जो वैल्यू आ रही है, ओके, ये जो है नेबला क्यूब एफ ए, अभी मैंने यहाँ पे लिखा भी है कि नेबला क्यूब एफ ए की वैल्यू कितनी है, इसको देख लेते हैं हम लोग।
यस, तो जो मेरे पास जो वैल्यू आ रही है नेबला क्यूब एफ ए की कितनी है वो माइनस वन है। थर्ड वाला पार्ट जो है वो कितना आ रहा है, माइनस वन। एक सेकेंड यार, हाँ यस, तो ये जो पार्ट हमारे पास में आ रहा है वो कितना आ रहा है, माइनस वन आ रहा है। तो यहाँ पे मैं इंटू माइनस वन कर देता हूँ, ठीक है। चलिए ये वाला पार्ट हो गया मेरे पास कितना, माइनस वन। और इसके बाद अब एक चीज़ और बच गई है, इस लास्ट वाला इंटरपोल ये वाला formula बच चुका है यू। यू मतलब कितना, माइनस का zero point six into minus का zero point six plus one minus का zero point six plus two, यहाँ पे माइनस रहेगा भूल गया था, माइनस का zero point six plus two and minus का zero point six plus three, okay. और अपॉन में कितना है यहाँ पे, अपॉन में फैक्टोरियल फोर मतलब कि ट्वेंटी फोर होता है, फैक्टोरियल थ्री का मतलब सिक्स होता है, फैक्टोरियल टू का मतलब क्या होता है, टू होता है, ठीक है। और यहाँ पर किस चीज़ का आप मल्टीप्लाइंग है, नेबला फोर एफ ए, तो नेबला फोर एफ ए जो आपके पास वैल्यू है उसकी वैल्यू आपने कितनी निकाली बताइए। तो नेबला फोर एफ ए जो आपने निकाला है ये देखिए माइनस थ्री है, ओके। सो फाइनली आपके पास में कितने का मल्टीप्लाई करेंगे आप, माइनस थ्री का। अब आपको सावधानी बरतनी है और आपको वैल्यू जो है आराम आराम से लिखते जानी है। तो सबसे पहले आपको वैल्यू लिख, लिख, लिखनी है किस पर, एफ 1931 पर वैल्यू। तो 1931 के लिए मैं सबसे पहले ऊपर जाना पड़ेगा, देखिए तो एफ 1931 पर जो आपको देखिए किस पर वैल्यू निकालनी है आपको, एफ ए, ओके। सो यहाँ पर आपके पास में 1931 पर जो वैल्यू आपके पास आ रही है वो कितनी आ रही है, 101 आ रही है, ओके यस। तो क्या है, एफ ए में आपके पास में जो वैल्यू आ रही है वो कितनी आ रही है, 101। सबसे पहले वैल्यू आपके पास में कितनी आ रही है, 101 आ रही है, ठीक है ना। सो सॉरी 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 101 तो नेबला ऑपरेटर पर वैल्यू थी। हाँ देखिए यहाँ पर एक मुझसे मिस्टेक हो गई है। क्या हुआ है कि यहाँ पर 101 जो था वो एफ ए की वैल्यू थी, वहाँ पर मैंने नेबला के प्लेस पे पुट कर दी, तो यहाँ से थोड़ा सा एक ऑर्डर मिस हो गया। देखो तो ये जो वैल्यू है 8 वो यहाँ पर आएगी, तो यहाँ पर आप क्या कर दीजिए, इसको 8 पुट कर दीजिए। फिर उसके बाद 8 के बाद क्या है, माइनस फोर है, तो यहाँ पर क्या आएगा, आपने माइनस फोर का कहीं यूज़ किया नहीं था, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, माइनस फोर आ जाएगा। Then इसके बाद यहाँ पर कितना आ जाएगा, 8 हो गया, माइनस फोर हो गया, और इसके बाद आ जाएगा माइनस वन और थ्री। तो देख लीजिए हमने वो एट का भी यूज़ कर लिया है, बिल्कुल सही है एट। ये माइनस फोर का भी यूज़ कर लिया, माइनस वन का भी यूज़ कर लिया और माइनस थ्री का भी यूज़ कर लिया। तो अब बिल्कुल सही है। जो वन नाइन थ्री वन है वो एक्चुअली नेबला ऑपरेटर की वैल्यू नहीं है, वो नेबला की वैल्यू नहीं है। वन नाइन थ्री वन जो है वो इनिशियल वैल्यू है। देख लीजिए आप, यदि डायग्राम आपके सामने जो formula यहाँ पे देखिए बना हुआ है, वन नाइन थ्री वन जो वैल्यू है वो वैल्यू जो आ रही है वो सबसे पहली वैल्यू है, मतलब वो क्या है, ए है, एफ ए है। सो ये जो बनेगी वो बेस बनेगी, बेस वैल्यू बनेगी वन नाइन थ्री वन। अब इसके वन नाइन थ्री वन पर sorry one hundred one, one hundred one जो वैल्यू बनेगी वो क्या बनेगी, बेस वैल्यू बनेगी। और इसके बाद जो ये वैल्यूज़ बनेगी, ये इसको क्या बोलोगे आप, इसको आप एफ ऑफ ए बोलोगे, ठीक है ना। इसको आप क्या बोलोगे, एफ ऑफ ए। और एफ ऑफ ए के बाद ये जो आपके पास आएगा, ये आपके पास क्या बनेगा, नेबला एफ ए, ओके। फिर ये क्या बनेगा, नेबला स्क्वायर एफ ए, और ये बनेगा नेबला क्यूब एफ ए, और ये लास्ट वाला जो टर्म बनेगा ये बनेगा नेबला की power four F of A. तो अब आपको ये सारी वैल्यूज़ निकलनी है और रखनी है, रखने के बाद इसको एस्टिमेट करना है कि इसका वैल्यू क्या होगा। तो आपने देखा कि एफ वन नाइन थ्री वन जो है, एफ नाइन उन्नीस सौ इकतीस, इसकी सबसे पहली वैल्यू आपके पास कितनी आ रही है, इसकी वैल्यू आ रही है वन हंड्रेड वन, ठीक है ना। अब इसके बाद मल्टीप्लाई करते जाइए और आराम आराम से वैल्यू बस पुट करते जाइए जो हमें करना है। तो आइए मैं कैलकुलेटर का यूज़ करके जो है वैल्यूज़ पुट करता हूँ, ठीक है, सॉरी, तो वैल्यूज़ हम पुट करेंगे कैलकुलेटर का यूज़ करके। चलिए, यस, सो 101 सबसे पहली वैल्यू आई है, ओके। इसके प्लेस पर हमने वैल्यू पुट कर दी है 101। अब इसके बाद में हमें देखिए क्या पुट करना है, तो माइनस एक बार है तो यहाँ पे माइनस आ जाएगा, ओके। देन 0.6 सबसे पहले क्लियर कर लिया मैंने, 0.6, ठीक ना, मल्टीप्लाई बाई कितना, 8, तो कितना हो गया ये आठ छः अड़तालीस, यानी कि 4.8। यहाँ पे कुछ भी दिक्कत नहीं है। अब ये माइनस है, ओके, ये देखो ये पूरा का पूरा किस में आएगा, ये प्लस में आएगा और ये भी माइनस, तो माइनस माइनस कितना हो गया, प्लस हो गया। और एक काम करो, दो से चार को काट दो तो दो बार हो गया, okay, yes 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 yes, हम्म, तो ये माइनस है और ये माइनस प्लस हो चुका है, तो ऑल टोटल प्लस हो चुका है। अब आपको क्या है, बस मल्टीप्लाई करना है, तो मल्टीप्लाई करके ऐड करते जाइए। तो आपके पास में क्या बचा, 0.6 बचा है, इंटू 0.6 माइनस का और प्लस का 1, तो कितना हो गया, 0.4 हो गया, है ना। जे 1 में से 0.6 गया तो 0.4, और केवल कितना बच गया, मल्टीप्लाई बाई 2। तो आंसर करता हूँ मैं, तो देखिए कितना आएगा, 0.48। तो ये आ गया अपने पास में कितना, 0.48। तो यहाँ से यहाँ तक आ गया आपके पास में 0.48। एंड then अब आपके पास में जो अगली जो वैल्यूज़ निकली हैं वो देखिए उसको प्लस होगा कि माइनस होगा, पहले ये डिसाइड करो आप। तो ये देखिए ये नेगेटिव है और ये भी नेगेटिव है और ये आपके पास में क्या आएगा, ये पॉजिटिव आ जाएगा पूरा का पूरा, ये भी आपके पास में पॉजिटिव आ जाएगा। तो चलो पॉजिटिव ही चल रहा है। अब वैल्यू आप मल्टीप्लाई करते जाइए बस कैलकुलेटर में, तो आपके पास आंसर आ जाएगा। सब कुछ तो पॉजिटिव हो चुका है, तो सबसे पहले क्लियर कर लो। ज़ीरो पॉइंट सिक्स, ठीक है ना, और वन में से ज़ीरो पॉइंट सिक्स गए तो ज़ीरो पॉइंट फोर बचा, और फिर टू में से ज़ीरो पॉइंट सिक्स गए तो कितना बचा, one point four, multiply by one point four, because two minus zero point six equal to हो गया कितना, one point four. Okay, and divided by कितना हो गया, वन पॉइंट फोर, सब कुछ ठीक है, minus minus plus equal to किया इतना, और डिवाइडेड बाई आपको करना है कितना, सिक्स करना है। तो आंसर कितना आ गया आपके पास में, zero point zero, zero point zero five six, zero point zero five six. चलिए तो ये वाला पार्ट भी हमने सॉल्व कर लिया। अब इसके बाद देखते हैं अगला प्लस होगा कि माइनस होगा। तो ये देखिए ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव आएगा, ये भी पॉजिटिव आएगा, ये भी पॉजिटिव आएगा, ये नेगेटिव है, तो ये हो गया टोटल पॉजिटिव। ओके, तो अब चलिए सॉल्व कर देते हैं पूरा पूरा डिवाइड करके, मल्टीप्लाई डिवाइड करके। तो क्या है देखिए, सबसे पहले अपने पास है जीरो पॉइंट सिक्स है, मल्टीप्लाई में कितना हो जाएगा, वन पॉइंट सिक्स हो जाएगा, zero point six into multiply by one point six. फिर उसके बाद में देखिए two into zero point two point six हो गया। ओके, फिर इसके बाद में कितना हो गया, थ्री पॉइंट सिक्स हो गया, ठीक है, ओके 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 ओके, और मल्टीप्लाई बाई टोटल कितना हो गया, माइनस से माइनस तो हो ही गया था तो थ्री हो गया, इक्वल टू आया ये twenty six point something something, और इसमें हमको किसका डिवाइड करना है, इसमें हमको ट्वेंटी फोर का डिवाइड करना है। तो आंसर कितना आ जाएगा इसका, one point one, one point one two three two, one two three two. Okay, चलिए तो हमारे पास केवल एक टर्म जो है ये वाला नेगेटिव आया है, एंड उसके बाद सारे के सारे टर्म जो है पॉजिटिव आए हैं। तो इसको हम सॉल्व कर देते हैं, सारे पॉजिटिव टर्म को ऐड कर देते हैं। तो one hundred one plus zero point zero five six plus one point one three two, okay देखिए one hundred one plus zero point zero five six plus one point, हाँ ये थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, one point one two three two हो गया, one point one two three two, okay, plus zero point four eight, zero point four eight equals to जो आया है, इसमें से केवल एक चीज़ आपको माइनस करनी है, फोर पॉइंट एट को, फोर पॉइंट एट, तो आपके पास कितना आ गया, ninety seven point Ninety seven point eight five nine two, ninety seven point eight five nine two, ये वैल्यू आपके पास आई है। चलिए मैं चेक कर लूँ एक बार कि सही है गलत है। हाँ तो ये गाइस बिल्कुल ये क्वेश्चन सही है, मैंने चेक कर लिया है। ओके, तो आज की क्लास को यहीं पर फिनिश, फिनिश करते हैं। कल इसके क्लास आगे की क्लास को लेकर के आपके लिए आएंगे। तो हमें आगे दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।